दोस्तों, जब सिर में खारिश होती है तो व्यक्ति बहुत परेशान होता है, उसे लगता है कि वो कोई और काम कर नहीं पाएगा, लेकिन ये खारिश ठीक होने वाली चीज़ है। प्रॉपर ट्रीटमेंट से, प्रॉपर इलाज से इसे दूर किया जा सकता है। दोस्तों, आज के वीडियो में हम जानेंगे सिर में खारिश होने के, सिर में खुजली होने के, सिर में किसी भी तरह के इचिंग होने के 10 क्या-क्या कारण हैं। चलिए जानते हैं कि वो 10 कौन से कारण हैं जो आपके बालों में, जो आपकी scalp में, जो आपकी scalp की त्वचा में खारिश कर सकते हैं, इचिंग कर सकते हैं, खुजली कर सकते हैं। दोस्तों, सबसे पहला कारण है Dandruff. जी हाँ, Dandruff. आप सब Dandruff के बारे में जानते हैं। Dandruff ड्राई भी होता है, वेट भी होता है। Dandruff जब होता है तो फ्लेकिंग कर देता है, आपके बालों के अंदर वाइट कलर के फ्लेक्स नज़र आते हैं, या आपके कपड़ों पर भी नज़र आ सकते हैं, आपके शरीर के अन्य भागों में जैसे कानों पर, चेहरे पर भी नज़र आ सकते हैं। जब Dandruff की वजह से खारिश होती है तो मनुष्य को बहुत परेशान करती है। दोस्तों, Dandruff को बिल्कुल पूरी तरह से ठीक किया जा सकता है। कुछ medicated shampoo, जो एंटी Dandruff shampoo होते हैं, उनके इस्तेमाल से और कुछ दवाइयों के इस्तेमाल से। अगर आपको होम रेमेडीज़ से आराम ना आए, अपने घर के प्रयोगों द्वारा आप ठीक ना हो, तब आप किसी डर्मेटोलॉजिस्ट या ट्राइकोलॉजिस्ट की सलाह ले सकते हैं। दोस्तों, scalp में खारिश होने का दूसरा कारण है किसी कलर की वजह से या किसी अन्य उत्पाद की वजह से, जिसे हम कॉन्टैक्ट डर्मेटाइटिस भी कहते हैं। दोस्तों, जब बालों के अंदर किसी तरह का कलर किया जाता है तब कई बार इन कलर के अंदर कुछ ऐसे केमिकल्स होते हैं जो बालों के अंदर या scalp के अंदर इचीनेस कर सकते हैं, खुजली कर सकते हैं और ये बहुत ही परेशान करती है। दोस्तों, इन केमिकल को, इन इंग्रेडिएंट्स को दूर करने से इस तरह की खारिश दूर हो जाती है। कई बार बालों में इस्तेमाल किए जाने वाले कुछ ऑयल, शैम्पूज या कंडीशनर भी बालों के अंदर खुजली कर सकते हैं। दोस्तों, ये सब की सब ठीक होने वाली खारिश हैं, सब की सब ठीक होने वाली बीमारियां हैं, इनसे बिल्कुल भी परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। दोस्तों, सिर में खुजली होने का तीसरा कारण है हाइव्स। जी हाँ, हाइव्स ये एक प्रकार का अर्टिकेरिया होता है। शरीर के अंदर मास्ट सेल्स होती हैं, वो हेपारिन नाम का केमिकल रिलीज करती हैं। ये रेड कलर के होते हैं, थोड़े से उठे हुए होते हैं, रेज्ड होते हैं और बहुत तेज खारिश करते हैं। जब इस तरह के हाइव्स आते हैं तो मनुष्य बड़ा परेशान हो जाता है और ये कई बार आते हैं और फिर चले जाते हैं, फिर दोबारा से आ जाते हैं। इस तरह के हाइव्स अच्छे ट्रीटमेंट से बिल्कुल ठीक हो सकते हैं। दोस्तों, सिर में खुजली का चौथा कारण है हेड लाइस। सिर के अंदर छोटी-छोटी जुएं हो जाती हैं। ये माइट्स, ये लाइस मनुष्य को बहुत परेशान करते हैं। ये एक दूसरे से भी फैल जाते हैं। यदि आपके संपर्क में कोई ऐसा व्यक्ति आता है जिसको लाइस है या पेडिकुलोसिस है तो ये आपको हो सकती है। इस बात का ध्यान रखें कि ऐसे व्यक्ति से आप दूर रहें ताकि आपको हेड लाइस ना हो। सिर में खुजली होने का पांचवा कारण है स्कैबिस। जी हाँ दोस्तों, स्कैबिस एक बड़ी ही अजीब सी बीमारी होती है। ये टीनी बग्स की वजह से होती है। ये पूरे शरीर में हो सकती है, उसके साथ साथ आपकी scalp पर भी हो सकती है और ये मनुष्य को बहुत परेशान करती है। तो इसका ट्रीटमेंट आप जल्द से जल्द लें और एक से दो बार के ट्रीटमेंट में ये स्कैबिस आपकी scalp से बिल्कुल पूरी तरह ख़त्म हो जाती है। दोस्तों, सिर में खुजली का छठा कारण है ring worm, scalp ring worm. दोस्तों, ये रिंग वर्म एक फंगल इन्फेक्शन होता है जो फंगस की वजह से जो फफूंद शरीर में या सिर में पैदा होती है उसकी वजह से ये रिंग वर्म के पैचेस हो जाते हैं। ये आमतौर पे राउंड शेप में होते हैं, लेकिन इरेगुलर भी हो सकते हैं। रिंग वर्म की वजह से आपकी scalp में बहुत ज़्यादा खुजली हो सकती है। आप किसी डर्मेटोलॉजिस्ट की सलाह से इसे पूरी तरह से ठीक कर सकते हैं। दोस्तों, सिर में खुजली का सातवां बड़ा कारण है scalp सोराइसिस। सोराइसिस एक ऑटोइम्यून डिसऑर्डर है जो शरीर की इम्यूनिटी हैम्पर होने की वजह से होती है। दोस्तों, इसे एक असाध्य रोग माना जाता है। इसके अंदर 50% पेशेंट को खुजली हो सकती है। जब स्केल्स उतरते हैं, जब मछली की खाल की तरह से मनुष्य की scalp से या स्किन से स्केल उतरते हैं, यानी मनुष्य की खाल 10 गुना तेजी से जल्दी रिप्लेस होती है, इसे सोराइसिस कहा जाता है। दोस्तों, सोराइसिस की वजह से होने वाली खुजली कुछ ट्रीटमेंट से ठीक हो सकती है। आप अपने चिकित्सक की सलाह से इसे पूरी तरह से ठीक कर सकते हैं। सिर में खुजली का आठवां बड़ा कारण है एटोपिक डर्मेटाइटिस या एक्जिमा। दोस्तों, एक्जिमा भी एक ऑटोइम्यून डिसऑर्डर है। इसे दवाइयों के माध्यम से ठीक किया जा सकता है। ये बहुत परेशान करने वाली बीमारी होती है। जब मनुष्य को एक्जिमा होता है तो उसे scalp में बहुत ज़्यादा खुजली हो सकती है, लेकिन ये खुजली कुछ दवाइयों की मदद से आपके डॉक्टर की सलाह की वजह से ठीक की जा सकती है। दोस्तों, scalp में खुजली का नौवां कारण है seborrheic dermatitis. जी हाँ, seborrheic dermatitis. जब हमारी स्किन के नीचे सीबम बनाने वाली ग्रंथियां, सीबोरिक ग्लैंड्स मनुष्य की scalp को या स्किन को ऑयल प्रदान करती हैं, वो ज़्यादा हो जाती हैं तो ऑयल ज़्यादा बनने की वजह से इस तरह की खारिश होती है। जब डस्ट इन ऑयल के साथ मिलता है तो वो फ्लेकिंग कर देता है, स्केलिंग कर देता है और ये स्केलिंग मनुष्य की scalp में खारिश या खुजली कर सकती हैं। इसे दवाइयों की मदद से ठीक किया जा सकता है। इसमें ध्यान रखने योग्य बात ये होती है कि आपको अपने स्किन के ऊपर, आपको अपनी scalp के ऊपर किसी भी तरह का ऑयल इस्तेमाल नहीं करना होता और ऑयली स्पाइसी चीज़ों से भी बचना होता है। आपको फाइबर, पानी और आपको फाइबर, पानी और संतुलित भोजन लेना होता है। नींद पूरी लेनी होती है, वर्कआउट करना होता है ताकि आपकी ये समस्या ठीक हो सके। दोस्तों, सबसे अंतिम और दसवां कारण स्किन खुजली का है न्यूरोपैथी। जैसा कि आप सब जानते हैं, नर्व की वजह से भी इस तरह की खारिश हो सकती है, जैसे डायबिटिक न्यूरोपैथी में होता है। इसके लिए आप अपने डर्मेटोलॉजिस्ट या अपने फिजिशियन से राय ले सकते हैं यदि आपको न्यूरोपैथी है।
दोस्तों, आज हमने जाना उन 10 कारणों के बारे में जिससे आपकी scalp में, बालों में खुजली, खारिश या इचिनेस हो सकती है। मैं उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए काफ़ी लाभदायक होगा, क्योंकि स्किन की इचिंग कभी ना कभी हर मनुष्य को परेशान करती है। यदि आप चाहते हैं इसका लाभ आपके दोस्तों को भी मिले तो आप इस वीडियो को शेयर करिए और आप कमेंट करिए जिस विषय पर आप वीडियो मुझसे बनवाना चाहते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में फिर एक नए विषय के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।